नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं how to crack competitive exam without coaching, government exam की तैयारी kaise kare ताकि वो अच्छे से क्लियर हो जाए। हम लोग इसको चार स्टेप में फॉलो करेंगे। पहला स्टेप, आप सिलेबस को देख ले और 20 से 30 दिन बाद उसका रिवीजन ज़रूर करें। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दूसरा स्टेप जो है वो आप प्रीवियस ईयर्स पेपर सॉल्व कीजिए, अपना जो वीकनेस है उसको निकालिए, उसका पर फोकस कीजिए और जो स्ट्रेंथ जहाँ पे आप मैक्सिमम स्कोर कर पाते हैं वो जगह पे भी पकड़ बनाए रखिए। और कहाँ से आप अगर आपका स्टडी करेंगे तो आप कहाँ से और आपका स्कोर को इंक्रीज़ कर सकते हैं उस जगह को भी आप समझिए। और तीसरा स्टेप जो है वो आप टॉपिक वाइज पढ़िए, ठीक है। कोई भी एक किताब से आप पढ़िए या तो कोई यूट्यूब चैनल से भी आप पढ़िए, रिवीजन ज़रूर कीजिए दोस्तों। और लास्ट स्टेप ये आप मॉक टेस्ट दीजिए। आपका एग्ज़ाम पैटर्न जैसा है, अगर वो ऑनलाइन टेस्ट होता है तो ऑनलाइन टेस्ट दीजिए, अगर वो ऑफलाइन होता है तो ऑफलाइन दीजिए, या तो आप दोनों दे सकते हैं। इससे आपका एक्सपीरियंस में भी इंक्रीज मिल, देखने को मिलेगा। If you think you can then you can. India का बड़े बड़े जो यूनिवर्सिटीज़ है उसका गेट पे ये कहावत लिखा हुआ रहता है। इसका इम्पोर्टेंस आप समझ सकते हैं। अगर आपका विश्वास है कि आप कर सकते हैं तो आप ज़रूर कर पाइएगा। Your calm mind is the ultimate weapon against your challenges, so relax. Exam देने से पहले लास्ट के सात से दस दिन मेडिटेशन ज़रूर कीजिए। मेडिटेशन नहीं मालूम है, सिंपली आंख बंद करके ब्रीदिंग पे फोकस करें और अपना जो फोकस है उसको बढ़ने दे। रिच खाना, फास्ट फूड खाना, ये सबको लास्ट कुछ दिन अवॉइड करें। एग्ज़ाम हॉल में तीस मिनट पहले पहुँचे तो नेचुरली आपका जो है आप रिलैक्स रहेंगे। वहाँ पे आप अपना ब्रीदिंग पे भी फोकस कर सकते हैं। दोस्तों, आपका परफॉर्मेंस लेवल जो है वो इंक्रीज होने, इंक्रीज देखने में मिलेगा उसमें। स्मार्ट वर्क का टिप्स तो मिल गया, अब हार्ड वर्क के बिना स्मार्ट वर्क तो अधूरा है। तो रिजल्ट चाहिए तो स्मार्ट वर्क के साथ हार्ड वर्क भी आपको करना पड़ेगा, दोनों करना पड़ेगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास पे। Thanks for watching, thanks for supporting.